तो शुरू करने से पहले बता दूं कि अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करके चैनल से जुड़ जाइए, ताकि इसी प्रकार का आपको अपडेटेड वीडियो समय समय पर मिलता रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम लोग देखेंगे उत्तराखंड राज्य में क्या क्या इस बार जो है कौन सा mela_tyohar या फिर क्या मनाया गया है। तो सबसे पहले बात करते हैं उत्तराखंड की। तो उत्तराखंड में इस बार अंतर्राष्ट्रीय योग महोत्सव का आयोजन किया गया है, ठीक है। तो पूछा जाएगा अंतर्राष्ट्रीय योग महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया है, तो उत्तराखंड में। और फूलदेई त्योहार, फूलदेई त्योहार भी कहाँ मनाया जाता है, उत्तराखंड में। तो दोनों को एक साथ याद रखिए, फूलदेई त्योहार और अंतर्राष्ट्रीय योग महोत्सव दोनों उत्तराखंड में मनाया जाता है। बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं असम की। तो असम में आप सभी को पता होगा अम्बुबाची मेला, जो कि बहुत फेमस मेला है, ठीक है। और कई बार यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया है एग्जाम में। तो अम्बुबाची जो मेला है, असम का जो कमरू कामाख्या मंदिर है वहीं पर जो है अम्बुबाची मेला का आयोजन किया जाता है, ठीक है, इसे याद रखिएगा। चाय महोत्सव, देखिए असम में बहुत ज़्यादा चाय का उत्पादन होता है, जिस वजह से वहाँ पर चाय महोत्सव का भी आयोजन किया जाता है। और एक है इंपॉर्टेंट वंचुआ महोत्सव, तो वंचुआ महोत्सव को जरूर याद रखिएगा दोस्तों कि वंचुआ महोत्सव किस राज्य में मनाया जाता है, तो असम में। तो असम में अम्बुबाची मेला, चाय महोत्सव, वंचुआ महोत्सव, ये तीनों का आयोजन असम में किया जाता है। जितने भी और यहाँ पर अगर आपको लगता है कुछ छूट गया है तो यहाँ पर मैं आगे और बताऊंगा, ठीक है। तो इसलिए अगर, अब अगर, अगर आप लोग अंत तक रहिएगा तो सारा कुछ याद भी हो जाएगा, रिपीट भी हो जाएगा और सारा टोटल आप लोग कवर कर लीजिएगा, ठीक है। तो अब बात करते हैं हम लोग तेलंगाना की। तेलंगाना में देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है तेलंगाना का, याद रखिएगा कि बथुकम्मा उत्सव जो है, ये बथुकम्मा उत्सव कहाँ मनाया जाता है, तो तेलंगाना में मनाया जाता है। बोनालू उत्सव कहाँ मनाया जाता है, तेलंगाना में। नागोबा जतारा उत्सव कहाँ मनाया जाता है, तेलंगाना में। तो ये तीनों उत्सव, ठीक है, बथुकम्मा उत्सव, बोनालू उत्सव, नागोबा जतारा उत्सव, ये तीनों का तीनों कहाँ मनाया जाता है, तेलंगाना में मनाया जाता है, ठीक है। बथुकम्मा, बोनालू, नागोबा जतारा, ये तीनों कहाँ, तेलंगाना में, एकदम याद रखना है, ठीक है। अब बात करते हैं आगे, अब बात कर लेते हैं उड़ीसा की। तो उड़ीसा का तो बहुत इंपॉर्टेंट है बाली यात्रा, ठीक है। बाली यात्रा जो है उड़ीसा का बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो बाली यात्रा उत्सव मनाया जाता है कहाँ पर, उड़ीसा में। साथ ही साथ नुआखाई पर्व भी मनाया जाता है कहाँ पर, तो नुआखाई भी मनाया जाता है उड़ीसा के अंदर। रज, रज पर्वा जो मनाया जाता है कहाँ पर मनाया जाता है, उड़ीसा में ही मनाया जाता है। और साथ ही साथ, ठीक है, बोईता बंदना उत्सव, इसे भी याद रखिए, बोईता बंदना उत्सव भी कहाँ मनाया जाता है, उड़ीसा में। तो कौन कौन सा उत्सव हो गया उड़ीसा का, बाली यात्रा, नुआखाई, रज पर्वा और बोईता बंदना उत्सव, ये चारों को एक साथ याद रखिए। तो उत्तराखंड की बात करें तो योग महोत्सव और फूलदेई त्योहार, ठीक है। असम की बात करें तो अम्बुबाची मेला, चाय महोत्सव और वंचुआ महोत्सव। साथ ही साथ अगर तेलंगाना की बात करें तो बथुकम्मा, बोनालू और नगोबा जतारा, ये तीनों एक साथ याद रखिए। और उड़ीसा की बात करते हैं तो बाली यात्रा, नुआखाई, रज पर्वा और बोईता बंदना उत्सव, ठीक है। इसको स्क्रीनशॉट कर लीजिए आप लोग। ऐसे PDF आपको Telegram ग्रुप में मिल जाएगा, तो वहाँ पर ज्वाइन करके PDF भी प्राप्त कर सकते हैं। बात करते हैं कर्नाटक की। तो कर्नाटक मनाया गया है करावली उत्सव और कंबाला उत्सव। तो दोनों को एक साथ याद रखिए, क क से करा, क से कर्नाटक, क से करावली उत्सव, क से कंबाला उत्सव, ठीक है। तो करावली उत्सव और कंबाला उत्सव इस बार जो मनाया गया है कहाँ पर? कर्नाटक में मनाया जाता है। करावली कंबाला, करावली कंबाला, कर्नाटक, ठीक है। बात कर लेते हैं गुजरात की। गुजरात में देखिए कौन सा उत्सव मनाया गया है? रन उत्सव और उगादी उत्सव त्योहार। तो दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है गुजरात का, याद रखिएगा कि रन उत्सव कहाँ मनाया जाता है? तो गुजरात में मनाया जाता है। और उगादी त्योहार कहाँ मनाया जाता है? तो यह भी गुजरात में, उगादी त्योहार और रन उत्सव, ठीक है, रन और उगादी। बात कर लेते हैं मेघालय की। तो मेघालय में देखिए वंगाला उत्सव, मेघालय में एक्चुअली में क्या है, वहाँ पर बंगाल वंगाला नामक एक जनजाति पाया जाता है, ठीक है, जनजाति है जिसके द्वारा जो है वंगाला उत्सव मनाया जाता है। तो ये याद रखिएगा वंगाला उत्सव, साथ ही साथ नोंग क्रेम डांस और बेहदीन खलम उत्सव, ठीक है। तो ये तीनों को याद रखिए। वंगाला उत्सव कहाँ मनाया जाता है? मेघालय में। साथ ही साथ वहाँ का एक डांस जो है काफ़ी फेमस है, उसका नाम क्या है? नोंग क्रेम डांस। कई बार एग्जाम में आ चुका है, एनटीपीसी का सीबीटी वन का एग्जाम में आया था कि नोंग क्रेम डांस जो है किस राज्य में मनाया जाता है, तो मेघालय में। और एक है बेहदीन खलम डांस, ये भी है, सॉरी बेहदीन खलम उत्सव, इसका भी आयोजन कहाँ किया जाता है? मेघालय में। तो ये तीनों को याद रखिए, वंगाला, नोंगक्रेम, बेहदीन खलम, ठीक है। केरल में तो काफ़ी सारा इंपॉर्टेंट है। देखिए मकर विलक्कू त्योहार कहाँ मनाया जाता है? केरल में मनाया जाता है, ठीक है, केरल में मनाया जाता है मकर विलक्कू। साथ ही साथ थुम्बी महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? यह भी केरल में मनाया जाता है। अट्टुक्कल पोंगल, देखिए हम लोग जानते हैं पोंगल कहाँ मनाया जाता है? असम में मनाया जाता है। लेकिन अगर अट्टुक्कल पोंगल की बात आ जाए तो ये मनाया जाता है केरल में, ध्यान रखिएगा। अट्टुक्कल पोंगल कहाँ मनाया जाता है? केरल में मनाया जाता है, ठीक है। तो केरल में कौन कौन सा त्यौहार हो गया? मकर विलक्कू त्योहार, थुम्बी महोत्सव और अट्टुक्कल पोंगल त्योहार, ठीक है। ये तीनों कहाँ मनाया जाता है? केरल में। कर्नाटक में करावली और कंबाला उत्सव, गुजरात में रन और उगादी उत्सव, साथ ही साथ मेघालय में वंगाला, नोंगक्रेम डांस और बेहदीन खलम उत्सव, ठीक है। और केरल में कौन सा? अट्टुकल पोंगल, मकर विलक्कू और थुम्बी महोत्सव, ये तीनों मनाया जाता है केरल में। ये अभी देखिए एक झलक आप लोग देखिए और याद कीजिए, अभी फिर इसका रिपीट होगा आगे में यहाँ पर जब हम लोग ऑब्जेक्टिव इसका करेंगे तो, ठीक है, वहाँ पर क्या होगा आप आसानी से क्लियर कर लीजिएगा कि याद हुआ है कि नहीं, और फिर एक बार रिपीट भी हो जाएगा तो आसानी से याद हो जाएगा, ठीक है। बात करते हैं मणिपुर। मणिपुर की बहुत सारे इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। चेरी ब्लॉसम festival इस बार जो मनाया गया है मणिपुर में मनाया गया है, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा कि चेरी ब्लॉसम festival कहाँ मनाया गया है? इस बार मणिपुर में मनाया गया है। और दो उत्सव, एक है संगाई और एक है योसांग। संगाई और योसांग महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? मणिपुर में। एक चेरी ब्लॉसम festival मनाया गया है और दूसरा संगाई बोले या फिर योसांग बोले, ये तो दोनों महोत्सव जो है मणिपुर में मनाया गया है। साथ ही साथ नारंगी उत्सव मनाया जाता है मणिपुर में, और एक नट संकीर्तन उत्सव बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखिएगा कि जो नट संकीर्तन उत्सव है कहाँ मनाया गया है, तो मणिपुर में। दोनों को याद रखिए, देखिए चेरी ब्लॉसम festival और नट संकीर्तन उत्सव, ये दोनों कहाँ मनाया गया है इस बार? मणिपुर में मनाया गया है। साथ ही साथ संगाई और योसांग ये भी मणिपुर में, और एक नारंगी उत्सव भी कहाँ मनाया गया है? मणिपुर में।
बात कर लेते हैं जम्मू कश्मीर की। जम्मू कश्मीर की ये सारे याद रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, सारे याद रखना है आपको, ठीक है। तो अहरबल महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? जम्मू कश्मीर में। खीर भवानी महोत्सव कहाँ मनाया गया है? जम्मू कश्मीर में। हैरात महोत्सव जम्मू कश्मीर में। और कंचोथ महोत्सव, ये चारों जो है ना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हंड्रेड परसेंट यहाँ से क्वेश्चन आपको आने के चांस बनते हैं। तो याद रखिएगा कि हर्बल जो है, खीर भवानी, हैरात और कंचोथ, ये चारों का चारों मनाया गया है कहाँ? जम्मू कश्मीर में। कौन कौन सा? हर्बल महोत्सव, हर्बल महोत्सव, खीर भवानी, हैरात और कंचोथ महोत्सव, ये चारों जम्मू कश्मीर में मनाया गया है। बात कर रहे थे महाराष्ट्र की, तो काला घोड़ा महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? महाराष्ट्र में। और साथ ही साथ गुड़ी पड़वा भी मनाया जाता है महाराष्ट्र में। तो याद रखिएगा कि गुड़ी पड़वा, आपका काला घोड़ा महोत्सव सभी को याद होगा, लेकिन गुड़ी पड़वा को जरूर याद रखिएगा कि गुड़ी पड़वा कहाँ पर मनाया जाता है, तो महाराष्ट्र में मनाया जाता है। और इस बार महाराष्ट्र में 2021 में मनाया गया है। बात कर लेते हैं अब त्रिपुरा की। तो त्रिपुरा का जो लाई हरोबा महोत्सव है, इसे बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखिएगा कि लाई हराओबा महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? त्रिपुरा में। इस बार रेलवे का एनटीपीसी में आया था यह क्वेश्चन कि लाई हरोबा त्यौहार जो है किस राज्य का प्रमुख त्यौहार है, तो यह त्रिपुरा का प्रमुख त्यौहार है, ठीक है। एक निर्मल जल महोत्सव इस बार मनाया गया है कहाँ पर? त्रिपुरा में। तो दोनों को याद रखिए, लाई हरोबा महोत्सव मनाया गया है त्रिपुरा में, साथ ही साथ निर्मल जल महोत्सव भी त्रिपुरा में मनाया गया है, ठीक है। ये सब आगे यहाँ पर रिपीट होगा, देखेंगे आगे फिर हम लोग एक बार। अब हिमाचल में कौन कौन सा मनाया गया है, तो लोसर त्योहार और फगली उत्सव, ठीक है। लोसर त्योहार और फगली उत्सव। एक था फूलदेई त्योहार, फूलदेई त्योहार कहाँ मनाया गया था? उत्तराखंड में, है ना। उत्तराखंड में योग महोत्सव और फूलदेई त्योहार मनाया गया था। और यहाँ पर है फगली उत्सव और लोसर त्योहार, तो लोसर त्योहार और फगली उत्सव दोनों का दोनों हिमाचल प्रदेश में मनाया गया है, ठीक है। कौन सा त्योहार? लोसर त्योहार और फगली उत्सव दोनों कहाँ मनाया गया है? हिमाचल प्रदेश में, याद रखिएगा। राजस्थान में कौन कौन सा त्योहार मनाया गया है? पुष्कर मेला और हाथी उत्सव दोनों का दोनों राजस्थान में मनाया गया है। पुष्कर मेला और हाथी उत्सव दोनों इस बार राजस्थान में मनाया गया है। पुष्कर मेला आप सभी को पता होगा राजस्थान में लगता है, लेकिन हाथी उत्सव जरूर याद रखिएगा कहाँ मनाया गया है, तो राजस्थान में मनाया गया है। बिहार की बात कर लेते हैं। इस बार पक्षी महोत्सव जिसको जिसको हम लोग बोलते हैं कलवर पक्षी महोत्सव, तो कलवर पक्षी महोत्सव का आयोजन हुआ था कहाँ पर? बिहार में। बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा कि कलवर पक्षी महोत्सव का आयोजन इस बार कहाँ हुआ था? बिहार में। और बिहार में एक और जो है महत्वपूर्ण महोत्सव मनाया जाता है, देव सूर्य महोत्सव। तो कलवर पक्षी महोत्सव और देव सूर्य महोत्सव दोनों एक साथ याद रखिए, कौन सा? एक है पक्षी महोत्सव कलवर पक्षी महोत्सव, एक है देव सूर्य महोत्सव, दोनों का दोनों बिहार में मनाया जाता है। गोवा की बात करते हैं तो सिगमो महोत्सव 2021 में मनाया गया है गोवा में, ठीक है। गोवा में कौन सा महोत्सव मनाया गया है? सिगमो महोत्सव, ये 2021 में मनाया गया है, ठीक है। तो सिगमो महोत्सव 2021 का आयोजन पूछा जाए कि कहाँ पर किया गया है, तो गोवा में किया गया है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अब बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश की, तो उत्तर प्रदेश में इसमें बहुत सारे फेस्टिवल मनाया गया है।
काला नमक चावल महोत्सव कहाँ मनाया गया है? उत्तर प्रदेश में, ठीक है। काला नमक चावल महोत्सव उत्तर प्रदेश में। अब केला महोत्सव, गुड़ महोत्सव और स्ट्रॉबेरी महोत्सव, इसे याद रखना बहुत जरूरी है। ये तीनों का तीनों इस बार उत्तर प्रदेश में मनाया गया है। उत्तर प्रदेश में कौन सा महोत्सव अब कहाँ कहाँ मनाया गया है, इसको भी हम लोग आगे पर आगे देखेंगे, ठीक है। केला महोत्सव कहाँ मनाया गया है, गुड़ महोत्सव कहाँ मनाया गया है, या फिर स्ट्रॉबेरी महोत्सव कहाँ मनाया गया है, ये हम लोग आगे देखेंगे, ठीक है। लेकिन अभी यहाँ याद रखिए सिर्फ केला महोत्सव, गुड़ महोत्सव और स्ट्रॉबेरी महोत्सव, ये तीनों कहाँ मनाया गया है? उत्तर प्रदेश में। साथ ही साथ काला नमक चावल महोत्सव भी उत्तर प्रदेश में मनाया गया है। नई दिल्ली की बात कर लेते हैं तो सुपान महोत्सव और आदि महोत्सव 2021 का आयोजन कहाँ किया गया है? नई दिल्ली में। याद रखिएगा, आदि महोत्सव 2021 का आयोजन कहाँ किया गया है? नई दिल्ली में, ठीक है। और सुपान महोत्सव का भी आयोजन कहाँ किया गया है? नई दिल्ली में। तो सुपान महोत्सव और आदि महोत्सव 2021 का आयोजन नई दिल्ली में किया गया है। पश्चिम बंगाल कोबिता उत्सव बहुत इंपॉर्टेंट है, पश्चिम बंगाल में कोबिता उत्सव मनाया गया है। याद रखिएगा, वेस्ट बंगाल में क्या मनाया गया है? कोबिता उत्सव, ठीक है। तो कोबिता एक बांग्ला शब्द है और पश्चिम बंगाल में बांग्ला ही बोला जाता है, तो ये आसानी से याद रख सकते हैं। कोबिता जैसे बांग्ला वर्ड है, तो कोबिता उत्सव कहाँ मनाया जाता है? पश्चिम बंगाल में मनाया जाता है। बात कर रहे थे मिजोरम की, तो मिजोरम में एक ही चीज़ याद रखना है, चपचार कूट महोत्सव, ठीक है। क्या? चपचार कूट, इतना याद रखिएगा, चपचार कूट महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? मिजोरम में। मिजोरम में चपचार कूट महोत्सव मनाया जाता है। यहाँ आप बात कर लेते हैं हम लोग हरियाणा की। हरियाणा में इस बार सूरज कुंड शिल्प मेला का आयोजन किया गया था। 2021 में हरियाणा में सूरज कुंड शिल्प मेला का आयोजन किया गया। कहाँ पर? हरियाणा में सूरज कुंड शिल्प मेला का आयोजन किया गया, ठीक है, याद रखिएगा। अब बात करें छत्तीसगढ़ में, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिए कि राष्ट्रीय जनजातीय नृत्य महोत्सव का आयोजन 2021 में छत्तीसगढ़ के रायपुर में किया गया है। कहाँ पर? छत्तीसगढ़ के रायपुर में। तो पूछा जाता है, पूछा जाएगा कि राष्ट्रीय जनजातीय नृत्य महोत्सव का आयोजन कहाँ पर किया गया है? तो छत्तीसगढ़ के रायपुर में। कौन सा? जनजातीय नृत्य महोत्सव। और पूछा जाए सूरजकुंड शिल्प मेला कहाँ है? तो हरियाणा में मनाया गया, ठीक है। पुष्कर मेला कहाँ? तो पुष्कर मेला आपका राजस्थान में, ठीक है। पूछा जाए सोनपुर मेला कहाँ? तो यह आपका मनाया जाता है बिहार में, ठीक है। अब बात करते हैं सोनपुर मेला बिहार में लगता है, ठीक है। राष्ट्रीय जनजातीय नृत्य महोत्सव का आयोजन 2021 में कहाँ किया गया है? तो छत्तीसगढ़ के रायपुर में किया गया है, ठीक है। बात कर रहे थे यहाँ पर जम्मू कश्मीर की। देखिए चार पांच हम लोग जम्मू कश्मीर के बारे में पहले पढ़े थे कौन कौन सा उत्सव मनाया गया था, ठीक है। अब यहाँ पर कुछ बचा हुआ है, इसको भी हम लोग देख लेंगे। तो यहाँ पर बुंगस अवाम मेला, इसे याद रखना है, ठीक है। बुंगस अवाम मेला भी मनाया जाता है जम्मू कश्मीर में। कौन सा मेला? बुंगस अवाम मेला बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा कि इस बार जो बुंगस अवाम मेला मनाया गया है कहाँ पर? तो बुंगस अवाम मेला जो है जम्मू कश्मीर में मनाया गया है, ठीक है। बुंगस अवाम मेला जम्मू कश्मीर में, ठीक है। और हम लोग पीछे क्या पढ़े थे? कंचोत महोत्सव भी कहाँ मनाया गया है? जम्मू कश्मीर में। हेरात महोत्सव भी कहाँ मनाया गया है? जम्मू कश्मीर में। खीर भवानी भी कहाँ मनाया गया है? तो जम्मू कश्मीर में, ठीक है। ये सारे आप लोग एक साथ याद रखिए। और यहाँ पर बुंगस अवाम मेला का भी आयोजन जम्मू कश्मीर में किया गया था। बात कर लेते हैं पंजाब की, तो हल्ला होल्ला मोहल्ला का आयोजन कहाँ किया जाता है? पंजाब में। होल्ला मोहल्ला उत्सव पंजाब में मनाया जाता है, ठीक है। अब यहाँ पर जितने भी स्टेट वाइज था वो हम लोग देख चुके हैं, ठीक है। अब हम लोग उसको रिपीट करेंगे और जो भी एक्स्ट्रा हम लोग नहीं पढ़े हैं आपका स्टेट वाइज में जो वहाँ पर शामिल नहीं था उसको अब हम लोग यहाँ पर ऑब्जेक्टिव के तौर पर देखेंगे, ठीक है। तो इसलिए अब आप लोग ऑब्जेक्टिव को देखिए और बताइए किसका आंसर क्या होगा पहले, उसके बाद आप लोग आंसर देखिएगा, ठीक है। तो सबसे पहला है थीपुसम त्योहार किस राज्य में मनाया जाता है? तो देखिए तमिलनाडु हम लोग का छूट चुका था, ठीक है। तमिलनाडु के बारे में हम लोग नहीं पढ़े हैं। तो थीपुसम त्योहार का आयोजन कहाँ किया जाता है? तमिलनाडु में, याद रखना है, ठीक है। तमिलनाडु में थीपुसम त्योहार का इस बार आयोजन किया गया है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप लोग को बहुत सारे स्टूडेंट को नहीं पता होगा कि थीपुसम त्योहार कहाँ मनाया गया है, तो तमिलनाडु में। तमिलनाडु में ही पोंगल महोत्सव मनाया जाता है, ठीक है। अच्छा, अटुकल पोंगल कहाँ मनाया जाता है? तो अटुकल पोंगल केरल में मनाया जाता है, ये भी याद रखना है, ठीक है। अटुकल पोंगल केरल में मनाया जाता है, ठीक है। कर्नाटक में कंबाला और करावली उत्सव मनाया जाता है। उत्तर प्रदेश में क्या मनाया जाता है आपका? गुड़ महोत्सव, ठीक है, केला महोत्सव, स्ट्रॉबेरी महोत्सव, ये कहाँ मनाया गया था? उत्तर प्रदेश में, ये याद रखना है। और थीपुसम त्योहार कहाँ मनाया गया है? तो तमिलनाडु में, ठीक है। अब बात कर रहे हैं आगे, देखिए यहाँ पर थीपुसम त्योहार है ना, थीपुसम त्योहार तमिलनाडु में, इसी के साथ पोंगल त्योहार भी तमिलनाडु में। और एक है जल्लीकट्टू, बहुत इंपॉर्टेंट है जल्लीकट्टू, याद रखिएगा। जल्लीकट्टू जो है आपका कहाँ पर मनाया जाता है? तो जल्लीकट्टू मनाया जाता है आपका तमिलनाडु में। थीपुसम, जल्लीकट्टू और पोंगल, ये तीनों का तीनों तमिलनाडु में मनाया जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, सिंधु दर्शन महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया था? लद्दाख, जम्मू कश्मीर, दिल्ली या फिर उत्तराखंड में? तो लद्दाख में इस बार जो है सिंधु दर्शन महोत्सव का आयोजन किया गया था। कहाँ पर? लद्दाख में, याद रखिएगा। लद्दाख में कौन सा दर्शन? सिंधु दर्शन महोत्सव का आयोजन किया गया था 2021 में लद्दाख में, ठीक है। देखिए यहाँ पर अब लद्दाख की बात करते हैं तो और कौन कौन सा महोत्सव लद्दाख में मनाया जाता है, इसको यहाँ पर देख लेते हैं हम लोग। देखिए फ्यांग तसेडुप महोत्सव, दस दोसमोचे महोत्सव और हेमिस महोत्सव, ये तीनों का तीनों मनाया जाता है लद्दाख में, याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। सिंधु दर्शन महोत्सव भी कहाँ मनाया जाता है? लद्दाख में। हेमिस महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? लद्दाख में। फ्यांग तसेडुप महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? लद्दाख में। और दोसमोचे महोत्सव भी लद्दाख में। तो सिंधु दर्शन महोत्सव, फ्यांग तसेडुप महोत्सव, दोसमोचे महोत्सव और हेमिस महोत्सव, ये चारों का चारों मनाया जाता है लद्दाख में, ठीक है, याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, अब आगे बात कर लेते हैं केला महोत्सव का आयोजन किस राज्य में किया गया। तो सभी को पता होगा, अभी हम बता चुके हैं, रिपीट भी कर चुके हैं कि केला महोत्सव, गुड़ महोत्सव और कौन सा महोत्सव, स्ट्रॉबेरी महोत्सव, तीनों का आयोजन कहाँ किया गया है? उत्तर प्रदेश में किया गया है। बात करते हैं केला महोत्सव का आयोजन जो किया गया उत्तर प्रदेश में, तो उत्तर प्रदेश के कहाँ पर किया गया है? तो केला महोत्सव का आयोजन जो है उत्तर प्रदेश के कहाँ पर किया गया है, यहाँ पर हम लोग देख लेंगे, ठीक है।
कुशीनगर, उत्तर प्रदेश के कुशीनगर में, ठीक है। केला महोत्सव का आयोजन जो है उत्तर प्रदेश के कुशीनगर में इस बार किया गया है, ठीक है। यहाँ पर हम लोग अब काला नमक चावल महोत्सव भी हम लोग पढ़े थे कि उत्तर प्रदेश में मनाया जाता है। स्ट्रॉबेरी महोत्सव भी कहाँ मनाया जाता है? उत्तर प्रदेश में। गुड़ महोत्सव भी कहाँ मनाया जाता है? उत्तर प्रदेश में। तो याद रखिएगा, ठीक है। उत्तर प्रदेश में कौन कौन सा महोत्सव हो गया? केला महोत्सव, काला नमक चावल महोत्सव, गुड़ महोत्सव और स्ट्रॉबेरी महोत्सव, ठीक है। कविता उत्सव मनाया जाता है पश्चिम बंगाल में, ठीक है ना। चाय महोत्सव आपका कहाँ मनाया जाता है? असम में मनाया जाता है। साथ ही साथ असम में कौन सा महोत्सव मनाया जाता है? तो असम में मनाया जाता है आपका अंबुबाची मेला, ठीक है। अंबुबाची मेला भी कहाँ लगता है? असम में लगता है, कामाख्या मंदिर में, इसे भी याद रखिएगा, ठीक है। आप बढ़ते हैं आगे, आगे बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश के किस शहर में पहली बार स्ट्रॉबेरी महोत्सव का आयोजन किया गया है? लखनऊ, झांसी, प्रयागराज या फिर नोएडा। तो केला महोत्सव तो कुशीनगर में मनाया गया था, लेकिन स्ट्रॉबेरी महोत्सव भी उत्तर प्रदेश में मनाया गया है और इसका आयोजन कहाँ किया गया है? झांसी में। उत्तर प्रदेश के झांसी में स्ट्रॉबेरी महोत्सव का आयोजन किया गया है। तो ऑप्शन नंबर टू इसका सही आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं, देखिए केला महोत्सव, काला नमक चावल महोत्सव, गुड़ महोत्सव और स्ट्रॉबेरी महोत्सव, ये चारों का आयोजन कहाँ किया गया है इस बार? उत्तर प्रदेश में किया गया है। लेकिन केला महोत्सव की अगर बात करें तो उत्तर प्रदेश के किस जिले में किया गया है या फिर किस जगह पर किया गया है? तो कुशीनगर में। उत्तर प्रदेश के कुशीनगर में केला महोत्सव का आयोजन किया गया है। उसी प्रकार गुड़ महोत्सव की बात करें तो उत्तर प्रदेश के लखनऊ में गुड़ महोत्सव का आयोजन किया गया है। और अगर बात करते हैं स्ट्रॉबेरी उत्सव की तो उत्तर प्रदेश के झांसी में, कहाँ पर? उत्तर प्रदेश के झांसी में स्ट्रॉबेरी महोत्सव का आयोजन किया गया है। तीनों को याद रखिएगा, केला महोत्सव का आयोजन किया गया है आपका उत्तर प्रदेश के कुशीनगर में, गुड़ महोत्सव का आयोजन किया गया उत्तर प्रदेश के लखनऊ में, और स्ट्रॉबेरी महोत्सव का आयोजन किया गया आपका उत्तर प्रदेश के झांसी में, ठीक है। ये तीनों को याद रखिएगा। चलिए बढ़ते हैं आगे, आगे बात कर लेते हैं चेरी ब्लॉसम माओ फेस्टिवल, बहुत इंपॉर्टेंट है, पहले भी बताए थे कहाँ पर मनाया जाता है, मणिपुर में। मणिपुर में चेरी ब्लॉसम माओ फेस्टिवल का आयोजन किया जाता है, ठीक है। चेरी ब्लॉसम माओ फेस्टिवल का आयोजन कहाँ किया जाता है? मणिपुर में। साथ ही साथ यहाँ पर और कौन कौन सा आयोजन किया जाता है? तो चेरी ब्लॉसम के साथ हम बताए थे यहाँ पर नट संकीर्तन, नट संकीर्तन जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो नट संकीर्तन और चेरी ब्लॉसम माओ फेस्टिवल, ये दोनों का आयोजन मणिपुर में किया गया है। नारंगी उत्सव कहाँ पर मनाया जाता है? मणिपुर में। कहाँ पर? मणिपुर में। संगाई और योसांग महोत्सव कहाँ पर? मणिपुर में। तो याद रखिएगा चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल और नट संकीर्तन महोत्सव, नारंगी महोत्सव और संगाई और योसांग महोत्सव, ये पांचों का पांचों मणिपुर में मनाया गया है, याद रखिएगा। आगे बात करते हैं हम लोग अब नेक्स्ट की। तो नेक्स्ट यहाँ पर है भारत के किस राज्य में पहली बार कलवर पक्षी महोत्सव का शुरुआत हुआ है? बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल, छत्तीसगढ़। तो सभी को पता होगा कलवर पक्षी महोत्सव का आयोजन जो है 2021 में किया गया है। कहाँ पर? बिहार में किया गया है। याद रखिएगा बिहार में इस बार जो है कलवर पक्षी महोत्सव का आयोजन किया गया है, ठीक है। बिहार में और कौन सा महोत्सव का आयोजन किया गया था? देवसूरी महोत्सव।
देव सूर्य महोत्सव का भी आयोजन बिहार में किया गया था, है ना। और कलवर पक्षी महोत्सव के आयोजन कहाँ किया गया है? बिहार में किया गया है। अच्छा, पश्चिम बंगाल में क्या मनाया गया था इस बार? कोबिता, कोबिता उत्सव, है ना, पश्चिम बंगाल में मनाया गया था। छत्तीसगढ़ में, तो छत्तीसगढ़ के रायपुर में अंतर्राष्ट्रीय जनजातीय नृत्य महोत्सव का आयोजन किया गया था। अंतर्राष्ट्रीय जनजातीय नृत्य महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया था? छत्तीसगढ़ में। उत्तराखंड में क्या मनाया गया था? अंतर्राष्ट्रीय योग महोत्सव का आयोजन किया गया था, ठीक है। अब बढ़ लेते हैं हम लोग आगे और आगे देखते हैं कि तोसली राष्ट्रीय शिल्प मेला, पंद्रहवां तोसली राष्ट्रीय शिल्प मेला का आयोजन कहाँ किया गया है। बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा कि जो तोसली राष्ट्रीय शिल्प मेला है ये इस बार इसका पंद्रहवां संस्करण है और इसका आयोजन कहाँ हुआ है। तो देखिए इसका जो आयोजन हुआ है वह उड़ीसा के भुवनेश्वर में हुआ है। कहाँ पर? उड़ीसा के भुवनेश्वर में तोसली राष्ट्रीय शिल्प मेला का आयोजन हुआ है। इसका इस बार पंद्रहवां संस्करण था, ठीक है। तो अब देख लेते हैं हम लोग कि उड़ीसा में और कौन कौन सा महोत्सव मनाया जाता है। तो हम लोग पता था बाली यात्रा महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? उड़ीसा में। रज पर्वा महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? उड़ीसा में। साथ ही साथ यहाँ पर बोताई बंदना उत्सव भी मनाया जाता है और नुआखाई महोत्सव भी कहाँ मनाया जाता है? उड़ीसा में, ठीक है। धनकटनी में जो है नुआखाई महोत्सव मनाया जाता है और बाली यात्रा महोत्सव भी वहीं पर मनाया जाता है उड़ीसा में। रज पर्वा महोत्सव भी आपका उड़ीसा में मनाया जाता है और बोईता बंदना उत्सव भी कहाँ मनाया जाता है? उड़ीसा में। उड़ीसा में ही इस बार तोसली राष्ट्रीय शिल्प मेला का आयोजन हुआ था। उड़ीसा के किस शहर में? भुवनेश्वर में, ठीक है। तोसली पूछा जाए, तोसली राष्ट्रीय शिल्प मेला का आयोजन कहाँ हुआ था? उड़ीसा के भुवनेश्वर में। बात कर लेते हैं आगे। सोलंग त्योहार किस राज्य में मनाया जाता है? उत्तर प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश या आंध्र प्रदेश? बहुत इंपॉर्टेंट है, सोलंग त्योहार आपका अरुणाचल प्रदेश में मनाया जाता है, ठीक है। सोलंग त्योहार कहाँ मनाया जाता है? अरुणाचल प्रदेश में, याद रखिएगा, सोलंग त्योहार अरुणाचल प्रदेश में मनाया जाता है, ठीक है। बात कर लेते हैं भारत के किस राज्य में पहला पक्षी महोत्सव कलवर का शुरुआत हुआ है। देखिए क्वेश्चन यहाँ पर रिपीट हो गया है तो आप लोग को सही को पता होगा बिहार में, ठीक है। बिहार में पहली बार कलवर पक्षी महोत्सव का आयोजन हुआ है और यहाँ पर देव सूर्य महोत्सव का भी आयोजन किया जाता है, है ना। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग, आगे बात कर लेते हैं गुरेज पर्व किस केंद्र शासित प्रदेश में मनाया जा गया है? जम्मू कश्मीर, लद्दाख, दिल्ली या अंडमान निकोबार। तो देखिए जो गुरेज पर्व है इसका आयोजन जम्मू कश्मीर में किया गया है। कहाँ पर? जम्मू कश्मीर में गुरेज पर्व का आयोजन किया गया था। जम्मू कश्मीर में ही और किसका आयोजन किया गया था? खीर भवानी महोत्सव का आयोजन कहाँ पर किया गया था? जम्मू कश्मीर में किया गया था। हैरात महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया था? जम्मू कश्मीर में किया गया था। साथ ही साथ अगर साथ ही साथ अगर बात करते हैं तो बुंगस अवाम मेला का भी आयोजन कहाँ किया गया था? जम्मू कश्मीर में, ठीक है। बुंगस अवाम मेला का भी आयोजन जम्मू कश्मीर में किया गया था। आगे बढ़ते हैं और आगे बात करते हैं अट्टुकल पोंगल। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, अट्टुकल पोंगल त्यौहार का आयोजन किस राज्य में किया गया है, ठीक है। तो प्रत्येक वर्ष जो है अट्टुकल पोंगल जो मनाया जाता है वह केरल में मनाया जाता है। कहाँ पर? केरल में मनाया जाता है। और सिर्फ पोंगल की बात करें तो सिर्फ पोंगल मनाया जाता है आपका तमिलनाडु में। तमिलनाडु में आपका जल्लीकट्टू महोत्सव भी मनाया जाता है। तमिलनाडु में ही आपका क्या मनाया जाता है? थीपुसम त्योहार भी मनाया जाता है। कंबाला और करावली उत्सव कहाँ मनाया जाता है? कर्नाटक में मनाया जाता है, ठीक है। और अट्टुकल पोंगल कहाँ मनाया गया है? केरल में, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं और आगे अब बात कर लेते हैं, यहाँ पर देखिए, है ना, तो अट्टुकल पोंगल के साथ साथ अट्टुकल पोंगल और थुम्बी महोत्सव और मकर विलक्कू त्यौहार भी कहाँ मनाया जाता है? केरल में। तो मकर विलक्कू त्यौहार भी मनाया जाता है केरल में और थुम्बी महोत्सव भी मनाया जाता है केरल में, और साथ ही साथ अट्टुकल पोंगल भी मनाया जाता है केरल में। तो याद रखिएगा कि अट्टुकल पोंगल, मकर विलक्कू और थुम्बी त्यौहार, ये तीनों का आयोजन कहाँ किया जाता है? केरल में किया जाता है, ठीक है। बात कर लेते हैं राष्ट्रीय संस्कृत महोत्सव के ग्यारहवें संस्करण का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? तो इसका आयोजन किया गया है आपका राष्ट्रीय संस्कृत महोत्सव के ग्यारहवें संस्करण का आयोजन किया गया है पश्चिम बंगाल में। कहाँ पर? पश्चिम बंगाल में। साथ ही साथ कविता महोत्सव का भी आयोजन कहाँ किया गया है? पश्चिम बंगाल में। तो याद रखिएगा कि राष्ट्रीय संस्कृत महोत्सव का ग्यारहवें संस्करण का आयोजन जो किया गया था वह पश्चिम बंगाल में, और आपका पश्चिम बंगाल में कविता उत्सव मनाया गया था। अच्छा, आपका एक यहाँ पर था कि पंद्रहवां तोसली रा, राष्ट्र तोसली राष्ट्रीय शिल्प मेला का आयोजन कहाँ किया गया था? तो उड़ीसा के भुवनेश्वर में किया गया था, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय जनजातीय नृत्य महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया था? छत्तीसगढ़ के रायपुर में किया गया था, है ना। और आपका अंतर्राष्ट्रीय योग महोत्सव का आयोजन इस बार कहाँ किया गया था? तो उत्तराखंड में किया गया था, याद रखिएगा, ठीक है। उड़ीसा की बात करते हैं, यहाँ पर रज पर्व मनाया जाता है, यहाँ पर नुआखाई पर्व मनाया जाता है, त्यौहार मनाया जाता है, ठीक है। और उड़ीसा में ही आपका बाली यात्रा का भी आयोजन किया जाता है, याद रखिएगा। अब बढ़ते हैं आगे और यहाँ पर आप कविता देख सकते हैं। काला नमक चावल महोत्सव का आयोजन किस राज्य में किया गया है? तो याद होगा आप सभी को कि उत्तर प्रदेश में काला नमक चावल महोत्सव का आयोजन किया गया है। और उत्तर प्रदेश में ही आपका केला महोत्सव, लेकिन कहाँ पर? केला महोत्सव उत्तर प्रदेश के कुशीनगर में मनाया गया था। और काला नमक चावल महोत्सव भी आयोजन उत्तर प्रदेश में किया गया है। गुड़ पर्व का भी आयोजन, गुड़ महोत्सव का भी आयोजन कहाँ किया है? उत्तर प्रदेश के लखनऊ में, ठीक है ना। और स्ट्रॉबेरी महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया है? उत्तर प्रदेश के झांसी में। तो स्ट्रॉबेरी महोत्सव उत्तर प्रदेश के झांसी में, गुड़ महोत्सव उत्तर प्रदेश के लखनऊ में और केला महोत्सव कहाँ मनाया गया है? उत्तर प्रदेश के कुशीनगर में। बढ़ते हैं आगे, आगे बात कर रहे थे सिगमो महोत्सव 2021 का आयोजन किस राज्य में किया गया है? कर्नाटक, केरल, गोवा या फिर तमिलनाडु। तो इसका आयोजन गोवा में किया गया है, ठीक है। सिगमो उत्सव 2021 का आयोजन किया गया है गोवा में। कर्नाटक में कौन कौन सा उत्सव मनाया गया था? कंबाला और करावली। केरल में कौन कौन सा उत्सव मनाया गया था? तो केरल में मकर विलक्कू उत्सव मनाया गया था और थुम्बी महोत्सव भी मनाया गया था आपका केरल में। और साथ ही साथ कौन सा महोत्सव मनाया गया था? अट्टुकल पोंगल, अट्टुकल पोंगल भी मनाया गया था आपका केरल में, ठीक है, याद रखिएगा। तमिलनाडु में कौन कौन सा? तमिलनाडु में आपका मनाया गया था थीपुसम त्योहार, पोंगल त्योहार और जल्लीकट्टू महोत्सव, ये तीनों का तीनों तमिलनाडु में मनाया गया था। आगे बढ़ते हैं हम लोग, सरस राष्ट्रीय क्राफ्ट मेला 2021 का आयोजन राजस्थान के किस जिले में किया गया था? तो जो जयपुर में, ठीक है, राजस्थान के जयपुर में सरस राष्ट्रीय क्राफ्ट मेला 2021 का आयोजन किया गया था। बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। सरस राष्ट्रीय क्राफ्ट मेला 2021 का आयोजन कहाँ किया गया था? राजस्थान के जोधपुर में। तोसली राष्ट्रीय शिल्प मेला का आयोजन कहाँ किया गया था? उड़ीसा के भुवनेश्वर में, है ना। अंतर्राष्ट्रीय जनजातीय नृत्य महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया था? छत्तीसगढ़ के रायपुर में। अंतर्राष्ट्रीय योग महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया था? उत्तराखंड में। तो ये सब एक साथ आप लोग को याद रखना है। सरस राष्ट्रीय क्राफ्ट मेला 2021 का आयोजन राजस्थान के जयपुर शहर में किया गया है। साथ ही साथ यहाँ पर पुष्कर मेला का भी आयोजन होता है और हाथी उत्सव जो हम लोग पहले भी पढ़े थे कहाँ पर मनाया जाता है? राजस्थान में। यहीं पर आपका बात कर लेते हैं आयुर्वेद पर्व 2021 का आयोजन कहाँ किया गया है। तो आयुर्वेद पर्व 2021 का आयोजन किया गया है इस बार उड़ीसा में, ठीक है। उड़ीसा में आयुर्वेद पर्व 2021 का आयोजन किया गया है। बाली यात्रा भी उड़ीसा में मनाया जाता है, नुआखाई भी उड़ीसा में मनाया जाता है, रज पर्वा भी उड़ीसा में मनाया जाता है और बोईता बंदना उत्सव भी मनाया जाता है उड़ीसा में, ठीक है। और उड़ीसा के भुवनेश्वर में ही आपका तोसली अंतर्राष्ट्रीय शिल्प मेला का भी आयोजन किया गया था। आयुर्वेद पर्व का भी आयोजन 2021 में कहाँ किया गया है? उड़ीसा में, याद रखिएगा, ठीक है, सारे इंपॉर्टेंट है। अब बात कर लेते हैं रज पर्वा दो महोत्सव का आयोजन किस राज्य में हुआ है। तो सभी को पता होगा उड़ीसा में, क्योंकि मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ रज पर्वा, और रज पर्वा एक Important festival है उड़ीसा का, इसलिए आप लोग याद रखिएगा। तो रज पर्वा महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया है? उड़ीसा में। साथ ही साथ उड़ीसा में आपको मनाया गया है बलि यात्रा महोत्सव, नुआखाई महोत्सव और एक कौन सा महोत्सव? रज पर्वा महोत्सव, है ना। कहाँ पर मनाया गया है? उड़ीसा में मनाया गया है। बात कर लेते हैं यहाँ पर छत्तीसगढ़ के रायपुर में मनाया गया था अंतर्राष्ट्रीय जनजातीय नृत्य महोत्सव, है ना। और गुड़ी पड़वा मनाया गया था कहाँ पर? महाराष्ट्र में। घोड़ा महोत्सव जो मनाया गया है यह भी महाराष्ट्र में और गुड़ी पड़वा भी महाराष्ट्र में। आगे बात कर लेते हैं, देखिए यहाँ पर बाली यात्रा, नुआखाई महोत्सव, रज पर्वा और एक बोईता बंदना उत्सव, ये चारों कहाँ मनाया गया है? उड़ीसा के भुवनेश्वर में, सॉरी उड़ीसा में, ठीक है। बात कर लेते हैं आगे, बोनालू पर्व बहुत इंपॉर्टेंट है। तो बोनालू पर्व कहाँ मनाया जाता है? तो तेलंगाना में, ठीक है। तेलंगाना में बोनालू पर्व मनाया जाता है, ठीक है। बोनालू पर्व कहाँ मनाया जाता है? तेलंगाना में। तो देखिए बोनालू पर्व कहाँ मनाया जाता है? तेलंगाना में, याद रखना है बोनालू पर्व तेलंगाना में। एक हम लोग पढ़े थे बुंगस अवाम मेला, बुंगस अवाम मेला का आयोजन कहाँ किया गया था? इसका आयोजन जम्मू कश्मीर में किया गया था, है ना। बुंगस अवाम मेला का आयोजन जम्मू कश्मीर में किया गया था। और बोनालू पर्व कहाँ मनाया जाता है? तो तेलंगाना में मनाया जाता है, ठीक है। और तेलंगाना में कौन कौन सा पर्व मनाया जाता है? बथुकम्मा, बथुकम्मा उत्सव, नगोबा जातारा उत्सव और बोनालू पर्व, ये तीनों कहाँ मनाया जाता है? तेलंगाना में, याद रखिएगा। बथुकम्मा उत्सव, बोनालू पर्व, नगोबा जातारा उत्सव, ये तीनों का तीनों मनाया जाता है कहाँ पर? बोनालू पर्व, बथुकम्मा उत्सव, नगोबा जातारा उत्सव, तीनों मनाया जाता है तेलंगाना में, याद रखिएगा। कर्नाटक में कंबाला और कौन सा करावली उत्सव मनाया जाता है।
आगे बात करते हैं जगन्नाथ रथ यात्रा उत्सव 2021 का आयोजन किस राज्य में हुआ? तो सभी को पता होगा उड़ीसा में, ठीक है ना। उड़ीसा में जगन्नाथ रथ यात्रा 2021 का आयोजन हुआ है। साथ ही साथ अगर बात करते हैं बाली यात्रा का आयोजन कहाँ होता है, तो जगन्नाथ रथ यात्रा उत्सव और बाली यात्रा दोनों का दोनों उड़ीसा में होता है। नुआखाई महोत्सव भी उड़ीसा में, रजपर्वा महोत्सव भी उड़ीसा में और बोईता बंदना उत्सव भी कहाँ होता है? उड़ीसा में होता है। साथ ही साथ यहाँ पर उड़ीसा के भुवनेश्वर में आपका तोसली राष्ट्रीय शिल्प मेला 2021 का आयोजन किया गया था उड़ीसा के भुवनेश्वर में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। आगे है हरेला पर्व। एक होता है हरेली पर्व, एक होता है हरेला पर्व, दोनों को याद रखना है। तो हरेला पर्व मनाया जाता है उत्तराखंड में, ठीक है। उत्तराखंड में मनाया जाता है हरेला पर्व। और हरेला पर्व के साथ साथ उत्तराखंड में और कौन सा महोत्सव मनाया गया था? अंतर्राष्ट्रीय योग महोत्सव और फूलदेई त्योहार। तो फूलदेई त्योहार और अंतर्राष्ट्रीय योग महोत्सव ये दोनों उत्तराखंड में मनाया जाता है। और साथ ही साथ हरेला पर्व भी कहाँ मनाया जाता है? उत्तराखंड में। और हरेली पर्व कहाँ मनाया जाता है? तो हरेली पर्व मनाया जाता है आपका छत्तीसगढ़ में। छत्तीसगढ़ में मनाया जाता है हरेली पर्व और उत्तराखंड में मनाया जाता है हरेला पर्व। तो दोनों में कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, दोनों अलग है। हरेला पर्व उत्तराखंड, हरेली पर्व छत्तीसगढ़, ठीक है। अगर बात करते हैं यहाँ पर छत्तीसगढ़ की, तो यहीं पर मनाया जाता है, छत्तीसगढ़ के रायपुर में मनाया गया है राष्ट्रीय जनजातीय नृत्य महोत्सव, इसे भी याद रखिएगा, ठीक है। अगर बात करते हैं आगे हेरात त्योहार, तो हेरात त्योहार कहाँ मनाया गया था? हेरात त्योहार जम्मू कश्मीर में मनाया गया था, है ना। जम्मू कश्मीर में हेरात त्योहार मनाया गया था। साथ ही साथ यहाँ पर खीर भवानी महोत्सव भी मनाया गया था। हेरात के साथ खीर भवानी महोत्सव भी मनाया गया था। बुंगस अवाम मेला भी कहाँ लगा था? जम्मू कश्मीर में लगा था, है ना, इसे याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। आगे है अंतर्राष्ट्रीय सरस्वती महोत्सव 2021 का आयोजन किस राज्य में किया गया है? तो अंतर्राष्ट्रीय सरस्वती महोत्सव 2021 का आयोजन किया गया है हरियाणा में, ठीक है। हरियाणा में किया गया अंतर्राष्ट्रीय सरस्वती महोत्सव 2021 का आयोजन। साथ ही साथ सूरजकुंड शिल्प मेला का भी आयोजन कहाँ हुआ है? हरियाणा में, ठीक है। तो सूरजकुंड शिल्प मेला और अंतर्राष्ट्रीय सरस्वती महोत्सव 2021 दोनों का आयोजन इस बार हरियाणा में हुआ है। आगे बात कर लेते हैं हम मांडू महोत्सव। तो मांडू महोत्सव का आयोजन भारत के किस राज्य में किया गया है? तो मांडू महोत्सव का आयोजन मध्य प्रदेश में किया गया है। कहाँ पर? मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश में मांडू महोत्सव के साथ साथ भगोरिया पर्व भी मनाया जाता है। इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखिएगा कि भगोरिया पर्व किस राज्य में मनाया जाता है? मध्य प्रदेश में मनाया गया है, ठीक है। भगोरिया पर्व मध्य प्रदेश में मनाया गया है और मांडू महोत्सव भी मध्य प्रदेश में मनाया गया है। आगे बात कर लेते हैं हम लोग पोंगल। पोंगल बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। और इस, अब इससे क्या होता है, सिर्फ पोंगल नहीं पूछा जाता है, जैसे कि पोंगल किस राज्य का प्रमुख त्यौहार है, इस तरह क्वेश्चन नहीं पूछा जाता। अब इसका डीपली पूछा जाता है। पोंगल चार प्रकार का होता है, उनसे क्वेश्चन यहाँ पर बनता है, उसके बारे में हम लोग यहाँ पर देखेंगे, ठीक है। तो पोंगल तो इस तरह से असम में मनाया जाता है और अट्टुकल पोंगल केरल में मनाया जाता है। तो पोंगल की यहाँ पर बात कर लेते हैं तो ये मनाया जाता है आपका असम में। तो देखिए चार दिन का ये त्यौहार होता है, first day, second day, third day, fourth day. और चार दिन में चार प्रकार का पोंगल मनाया जाता है। सबसे पहला दिन का जो पोंगल होता है उसका नाम है भोगी पोंगल। और दूसरा दिन का जो पोंगल है, यही वाला क्वेश्चन एनटीपीसी में आया था कि पोंगल का दूसरे दिन कौन सा पोंगल कहा जाता है, जो मनाया जाता है वो कौन सा पोंगल कहा जाता है, थाई पोंगल। तीसरा दिन मट्टू पोंगल और चौथा दिन कानूम पोंगल। तो याद रखिएगा भोगी पोंगल पहला दिन, थाई पोंगल दूसरा दिन, मट्टू पोंगल तीसरा दिन और कोनुम पोंगल चौथा दिन। जो भोगी पोंगल है यह इंद्र की पूजा की जाती है, इस पोंगल में इंद्र की पूजा की संज्ञा दी गई है, ठीक है। और थाई पोंगल में जो है सूर्य की पूजा के बारे में बताया गया है और आपका मट्टू पोंगल में गौ माता की पूजा की जाती है और कानून कानून पोंगल जो है यह अंतिम दिन का पोंगल है, ठीक है। तो पहला दिन कौन सा पोंगल मनाया जाता है, भोगी पोंगल, जिसमें इंद्र की पूजा की जाती है। भोगी पोंगल में इंद्र की पूजा की जाती है और यह पहला दिन मनाया जाता है। दूसरा दिन थाई पोंगल मनाया जाता है जिसमें सूर्य की पूजा की जाती है। तीसरा दिन मट्टू पोंगल मनाया जाता है, इसमें गौ माता की पूजा की जाती है, ठीक है। तो याद रखिएगा भोगी पोंगल में इंद्र की पूजा, थाई पोंगल में सूर्य की पूजा, मट्टू पोंगल में गौ माता की पूजा और कानून पोंगल अंतिम दिन का पोंगल मनाया जाता है, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं हम लोग वार्षिक आदिवासी मेला 2021 का आयोजन भारत के किस शहर में हुआ है? तो उड़ीसा के भुवनेश्वर में ही वार्षिक आदिवासी मेला 2021 का भी आयोजन हुआ है। वार्षिक आदिवासी मेला का भी आयोजन कहाँ हुआ है? उड़ीसा के भुवनेश्वर में। अंतर्राष्ट्रीय जनजातीय नृत्य महोत्सव का भी आयोजन कहाँ हुआ है? छत्तीसगढ़ के रायपुर में हुआ है। और वार्षिक आदिवासी मेला अगर पूछा जाए और साथ ही साथ अगर पूछा जाए कि राष्ट्रीय जनजातीय शिल्प, सॉरी, राष्ट्रीय जनजातीय शिल्प मेला का आयोजन कहाँ पर हुआ है, सॉरी, तोसली, तोसली राष्ट्रीय शिल्प मेला का आयोजन कहाँ पर हुआ है 2021 में, तो वह भी उड़ीसा का भुवनेश्वर में। तोसली राष्ट्रीय शिल्प मेला और साथ ही साथ वार्षिक आदिवासी मेला 2021 में दोनों का आयोजन उड़ीसा के भुवनेश्वर में हुआ है। आगे बढ़ते हैं, द हिमालय फिल्म फेस्टिवल 2021 का पहला संस्करण था इस बार, इसका आयोजन कहाँ हुआ है? सभी को पता होगा कहाँ पर हुआ है। इसका आयोजन हुआ है लद्दाख के लेह में, ठीक है। लेह में हुआ है आपका द हिमालय फिल्म फेस्टिवल 2021 का पहला संस्करण है इसका, इसलिए याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है कि द हिमालय फिल्म फेस्टिवल 2021 का आयोजन कहाँ हुआ है, तो लद्दाख के लेह शहर में द हिमालय फिल्म फेस्टिवल 2021 का आयोजन हुआ है। बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिए। अब यहाँ पर एक है नया साल का त्यौहार है रोश हसाना, और यह जो है त्यौहार किस धर्म से संबंधित है, तो ये यहूदी धर्म से संबंधित है, ठीक है। यहूदी धर्म के लोग जो है रोश हसाना त्यौहार मनाया जाता है और नया साल में इस त्यौहार को मनाया जाता है। आगे बढ़ते हैं और आगे है आदिपुरम त्यौहार किस राज्य के में मनाया जाता है, तो देखिए जो आदिपुरम त्यौहार है यह भी तमिलनाडु में मनाया जाता है। हम लोग पहले पढ़े थे थाई पुसम त्यौहार और यहाँ पर पढ़ रहे हैं आदिपुरम त्यौहार, दोनों का दोनों कहाँ मनाया जाता है? तमिलनाडु में मनाया जाता है। पोंगल त्यौहार कहाँ मनाया जाता है? तमिलनाडु में मनाया जाता है। जल्लीकट्टू त्यौहार कहाँ मनाया जाता है? तमिलनाडु में मनाया जाता है। यहाँ पर देख सकते हैं थीपुसम, जल्लीकट्टू और पोंगल और साथ ही साथ आदिपुरम त्यौहार, ये चारों मनाया जाता है तमिलनाडु में, याद रखिए बहुत इंपॉर्टेंट है।
बात है आज़ादी के 75 वर्ष इस बार पूरा हो गया है और आज़ादी के जब 75 वर्ष पूरा हो गया है तो इस दौरान किस मंत्रालय ने आज़ादी के अमृत महोत्सव का आयोजन किया है? तो आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाया गया है आज़ादी के 75 वर्ष पूरे होने पर, यह किस मंत्रालय के द्वारा मनाया गया है, यह बात यहाँ पर पूछा गया है। तो केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय, ठीक है, केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के द्वारा आज़ादी के 75 वर्ष पूरे होने पर आज़ादी का अमृत महोत्सव का आयोजन किया था, ठीक है, किसके द्वारा? केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय। तो यह आपका अंतिम प्रश्न था और मुझे उम्मीद है कि आपको, आप लोगों को सभी क्वेश्चन याद हो गया होगा। और आपके लिए यहाँ पर मैं एक क्वेश्चन दूंगा जिसका आपको आंसर कमेंट बॉक्स में देना है। अगर आप लोग को याद हो गया है तो पता चलेगा आप लोग को याद हुआ है कि नहीं है, कमेंट बॉक्स में इसका आंसर करके आप लोग बताइएगा। तो आप लोगों ने वीडियो देखा, इसके लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। और वीडियो को एक बार अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए, क्योंकि मेरा वीडियो में कोई बकवास नहीं रहता है, जितने भी रहते हैं सारे इंपॉर्टेंट टर्म रहते हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट रहते हैं, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से रहते हैं। इसलिए आप लोग को वीडियो अच्छी लगी तो एक बार लाइक कीजिएगा और वीडियो को शेयर कीजिए ताकि सभी स्टूडेंट देख सके इस वीडियो को। और चैनल को सब्सक्राइब करके चैनल से जुड़ जाइए ताकि इसी प्रकार का अपडेटेड वीडियो आप लोग को Topicwise या फिर मंथली मिलता रहेगा, ठीक है। और आपको करंट अफेयर का एक प्लेलिस्ट बना दिया गया है 2022 का, जिसमें बहुत सारे Topicwise आपका करंट अफेयर अपलोड कर दिया गया है, उसको देखने के लिए आप लोग वहां पर ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर प्लेलिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, ठीक है। इसका PDF आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा, ज्वाइन कर लीजिएगा। देखिए आपके लिए क्वेश्चन है यहाँ पर कि बोनालू पर्व किस राज्य में मनाया गया है? गुजरात, तेलंगाना, कर्नाटक या सिक्किम। तो आपका आंसर जो भी होगा आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइए कमेंट बॉक्स में, ताकि आपका कमेंट का भी इंतजार रहता है और वीडियो कैसा लगा यह भी कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। आपका कमेंट और आपका लाइक he हमारा मोटिवेशन का काम करता है, तो इसलिए आप लोग जरूर कमेंट करके बताइएगा। देखिए अगर आप लोग को इसका PDF चाहिए तो PDF आप लोग टेलीग्राम ग्रुप में, ठीक है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा टेलीग्राम ग्रुप का, वहाँ से ज्वाइन करके जुड़ जाइएगा, यहीं पर आपको इसका PDF भी मिल जाएगा। तो वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, मिलते हैं आप नेक्स्ट वीडियो में।